नमेशकार दोस्तों स्वागताब सभी का भविश्या मलिका के अंदर ने एक लाइन लिखी है जिसके अंदर लिखा है कि जब महाप्रल्या का समय आएगा यानकी कल यूगंत का समय आएगा तब उससे काफी साल पहले से ही कल की अफ़्या मलिका की माने ना तो साल 2024 वे साल 2025 वो साल होने वाला है जब इस प्रिट्वी पर बहुत बड़ा बड़ा परिवर्त्म होने वाला है वे जिस तेसरे विश्यूद के हम बात कर रहे हैं वो भी आपको यही दोस सालों में देखने को मिलेगा लेकिन इसी भविश्या मलिका के अफसार साल 2023 के अंदर उसकी पूरी बेस रूप रिखा तयार कर दी जाएगी आप इन सारी भविश्या वानी को अगर सच माने तो आप इसका मतलब तो यह निकलता कि कल की अवतार भी इस पूरिश्वी पर आके अपना कारे कर रहे हैं और कली पूरिश्वी लेकिन इस बात के अंदर आखिर कितनी सच्चाई है इस पर आज की इस वीडियो के अंदर क्या कि क्या विशेष्ताइं है जिससे हम पहच्चान पाएं कि क्ली पूरिश कौन है कली की अवतार के विश्य में भी यही जानकारी पराप्त करेगे दरसल एक धार्मिक गरत जिसके अंदर कलीपूरिश या काहल को लेकर एक बात लेकी गई है जिसके अंदर कहा गया है कि जो कलीपूरिश कलियू का राक्षश होने वाला है वो आज तक के प्रिच्वी के इत्यास का सबसे जदा शक्ति शाली राक्षश होने बाला है। इससे पहले बात करें रावन को इसके पहले का सबसे जदा शक्ति शाली राक्षश माना जाता रहा। रावन से भी कहते हैं कुरोडों गुना ज़्यादा शक्ति शाली राक्ष स्थूबा कलीपुष। अब रावन की शक्ति का अंदाजा, आप लोग इस बास से लगा सकते हैं कि बड़े बड़े देवी देवता भी रावन के नाम से डर जाते थे। बड़े बड़े देवी दे लेकिन उससे भी कुरूडों गुना ज्यादा शक्तिशाली राक्षष कलीपुरिश के अखिर क्या विश्रिष्टाई होगी अब रावन की बात करें न तो उसमें आप देखो कि आपको कुछ अच्छाईयां भी नज़र आएंगी कहते हैं रावन टिका कार पंडित था अर्थासर रावन को जितने भी हमारे वेद धर्म गरंत है वो सारे मुझवानी याद से आप उसे कोई विश्रोग पूछो वो आपको ऐसे मुझवानी याद सुना देगा किसी भी हमारे वेद पुरान के अंदर से उसके अंदर ये अच्छाई भी थी वो भक्त भी था महादेव जी का बहुत बड़ा लेकिन उसने बुराई करी चली वो बात अलब अब बात करते हैं कलीपुरिश कहते हैं कि इसके अंदर कोई अच्छाई नहीं हो ये किसी धर्म करंत को नहीं मानेगा बलकि एक और बहुत बड़ा भ्रम पैदा कर देगा कलीपुरिश ये बात जानता है कि हम प्रित्विवासी ये बात जानते है कि जब भी यूग प्रिवर्तन का समय आएगा बुराई बढ़ेगी तब इश्वरी अवतार हम सभी को बचाने के लिए हमें सही मार्ग दिखाने के लिए जरूर अवतार लेए यह हम सबी बात जानते हैं चाहे वो पुरिशन जी रहे हो चाहे वो श्रीराम जी रहे हो समय समय पर हर बार ये चीज़े होती है लेकिन कलीपुरिश इस बार एक नया प्लैन जो कि हमारे भविश्यावानियों के अंदर लिक है वो ये तैयार करेगा कि लोगों को ध्रम पैदा कर देगा कि कौन है कलीपुरिश अब आप लोगों देखोगे कि पिछले 4-5 साल के अंदर भारत के अंदर जो हमारे सनातन धर्म के परचार परसार वाले सादू संत थे उनकी जो इमेज थी वो इस परकार से धूलित करी गए इस परकार से खराब करी गए कि आज के समय में अगर आप किसी को ये बात बोले कि मैं ये बाबा जी के पात जा रहा हूं या बाबा जी नाम सुन करी आप लोगों को एक भूम, एक फ्रोड की फील आने लग जाएगी कि यहां पर पुछ ना कुछ तो दोखा या गलत पका हुगा अब ये इमेज आई कि बाबा जी तो एक बहुत पवित्तर नाम था ना ये ही कारा कर रहा है कली पुरुष ने बाइ लोग पुछते हैं कि हमें क्या पता कली पुरुष कार्य कर रहे हैं ये कर रहे हैं बाकि भविश्या मलिका के अंदर एक और लाइन लिगिए कि जब कली युगंत कर समय आये गा ना तब पुरुष पर सब करने लगेंगे अर्थाक आदमी भी बच्चे को जनम देने लगेंगे और विदेशों में दो से तीन केस सरजरी के माध्यम से हो चुके हैं जिनमें एक आदमी ने बच्चे को जनम दिया पाकी और भी काफी ऐसी भविश्यावानिया थी जो कि यहां पुरुष अपना काम और रेडी शुरू कर चुक है अब इसका मतलब तो यह है कि कली पुरुष कर चुक है तो कल की अवतार भी कर चुक हैं बिलकुल कल की अवतार भी कर चुक हैं अब हम ये वीडियो बना रहे हैं कल की अवतार के बारे में बैठ कर आप लोग ये वीडि लेकिन कली पुरुष इसमें भी अपना पूरा रोल निबा रहे हैं दरसल हो यह रहा है कि आपको देखेगा सामने से देखेगा कि यह वेक्ति बहुत धार्मिक वेक्ति यह वेक्ति तो इस धर्म के बहुत ही उच्पदीवी पर बैठा है यह तो कोई बाप गुना नहीं कर र की जिसे हम इस इसना महान व्यक्ति मान रहे थे हो तो पापकी पुतले निकारें यह काम कली की आप visa कौन है सच्चा और जूत पुरें और कली सब्सक्राइब करें चलाकी से कर لोगों को जो इसवर के मार्ज पर चलने के रास्तर में भरमा रहा है लोगों को पता है कि मैं इश्वर को मानना है लेकिन किस परकार मानना है कौन सी इश्वर को मानना है ये कली पुरिश पता ही नहीं चलने दे रहा है आज कल आप लोगों देख रहे हो ब्लैक मैजिक, लोग तंतर मंतर कर रहे हैं, जादू तूना कर रहे हैं, जगा जगा तूना कर रहे हैं, यह कौन सी चीज़ हैं, यह हैं कली पूरश के चीज़ हैं, आप लोगों सुना हो कई लोग शेतान की पूजा तक कर रहे हैं, यह कौ आप उनके सामने बैठोगे तो ऐसे चुटकी बजा के आपको जादू थोड़ी मुटी कराम आते दिखा देंगे हलाकि 90 पर्तिशत ये चीज़े फेव करते हैं उन्हें आता भी नितंतर मंतर लेकिन 10% जिन्हें तंतर मंतर आता भी है क्यों कि वह टंतर मंतर में उ लदी हैं और यही काम कर रहें अब कली पुर्श ये काम कर रहे हैं आपको एक बात क्लिर कर दूँ कि आपको उस्ठीर पर इंतिजार कर रहे हैं ये बात कर रहे हो वो हम सबी लोगों को इस प्रिच्वी पर जिंदा रखने आई है तो आप गलत है ऐसा नहीं होने वाला वो हम सबी को जिंदा रखने के लिए नहीं आए वो हम सबी को यह जो हमारा जनम मरण का चक्र है इससे अजाद करवा के जादा से जादा लोगों को भगवान के पास या कि ये कली पुरुष का देश है हम आत्माओं को इस कली पुरुष के देश से निकाल कर भगवान के देश में ले जाने के लिए बुआ है और ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है विश्णु पुरान के अंदर एक जिकर मिलता है कि जब प्रिश्वी पर इतना पानी बरसा कि सब तबाहो बरबाद हो गया जल प्रले उसे कहते हैं जल प्रले आई तब भवान विश्णु ने मत से अवतार धारन करा वे चंद लोग जो कि इश्वर का नाम लेते थे जुड़े थे इश्वर के साथ उन्हें बचाया गया ताकि मानव जाती को आगे बढ़ाया जा सके बाक है कि भविश्या मलिका में एक लाइन लिखी आज के समय में साथ करोड़ साथ अर्ब पोपुलेशनेस दुनिया की जादा ही होगी लेकिन मत तीस करोड़ तीस से चालिस करोड़ लोग ही बचेंगे तीस से विश्व युद के बाद से प्रित्व पर अब इसका अंदाज़ हविश्यावानियों में तो ऐसा भी देखने को मिलता है कि सभी के सभी लोगों को बचा लिया जाएगा जैनम मरन के चकर से मरना तो एक दिन सभी ने तैया है लेकिन जो तीस करोड़ लोग बचेंगे वो सिरफ वही बच पाएंगे जो धर्म के रास्ते पर चलते होंगे औ इससे ब्रह्म लोग का एक दिन कहा जाता है इसके बाद होती है रात अब जब वो रात आएगी तब महा प्रल्य हो जाती है सब कुछ ख़द और फिर से चक्र दुबारा शुरू होता है जब वहांपर दिन शुरू होता है लेकिन एक चीज़ और कहींगे कि कल्यूग के अं अंदर सत्युगाने का समय अब आप लोगों को इसके बारे में क्या कहना है अगर आप लोग जानना चाते हैं इस विश्या पर क्ल्यूग खत्म हो रहा है या कल्यूग के अंदर ही गोल्डन एरा स्वर्न यूगा रहा है तो आप कमेंट करके बताएए डिटेल से आपको इ वीडियो की जान का रिकमेंट करके जरूर बताएए तो मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए रब रखा